गुड मॉर्निंग एवरीवन तो कैसे हैं आप सब? तो आइए आज हम देखते हैं कि कंप्लीट Bridal Hair Style कैसे बनाया जाए। तो ये स्टूडेंट है जिसे आज ब्राइडल लुक दिया गया है, लेकिन इसने अपने बालों में बहुत सारा ऑयल लगाया हुआ है। किसी भी हेयर स्टाइल को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बालों में गंदगी ना हो, ऑयल ना हो, तभी एक बहुत अच्छा हेयर स्टाइल लुक हमें जो चाहिए होता है वो मिलता है। लेकिन अब इसने ऑयल लगाया हुआ है तो हम इसी पर ही हेयर स्टाइल बनाएंगे। तो सबसे पहले ईयर टू ईयर पार्टीशन करके आगे के बालों को अलग कर लिया जाए और क्रिम्पिंग मशीन से बालों को क्रिम्पिंग कर लिया जाए। धीरे धीरे लेयर लेकर थोड़े थोड़े बालों की सारे हेयर्स हैं जो आगे के, उन्हें क्रिम्पिंग क्रिम्पिंग कर लिया जाए। जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। इसी तरह दूसरी तरफ के बालों की भी लेयर लेकर, थोड़े-थोड़े बालों की लेयर लेकर हेयर्स को क्रिम्पिंग कर लिया जाए। हेयर स्टाइल बनाने के लिए, फ्लफ़ी लुक देने के लिए बालों को क्रिम्पिंग करना बहुत ज़रूरी है। फिर बालों की लेयर लेकर उसमें बैक कॉम्बिंग करेंगे ताकि हमें फ्लफ़ी लुक, बाउंसी लुक मिल सके। थोड़ा-थोड़ा करके हम सभी बालों की ऐसे लेयर लेकर बैक कॉम्बिंग करते जाएंगे और पीछे की तरफ उन लेयर्स को छोड़ते चले जाएंगे। बैक कॉम्बिंग करने के बाद एक तरफ के बालों को लेकर अच्छे से स्टाइल करके बाउंसी लुक देकर थोड़ा सा रोल करते हुए पीछे की तरफ घुमाते हुए इसे एक बाउंसी लुक देते हुए हम ईयर के पीछे इसे सेट करेंगे।
इसी तरह दूसरी तरफ़ के बालों की भी बैक कॉमिंग करके सारे बालों को स्टाइलिश स्टाइलिश तरीके से स्टाइल करके और फ्लफ़ी लुक देकर ईयर के पीछे अच्छे से सेट करके इसे पिन से सेट कर देंगे। हेयर स्टाइल क्लाइंट के चेहरे पर भी डिपेंड करता है कि उसके चेहरे के अकॉर्डिंग उस पर कैसा हेयर स्टाइल सूट करेगा। पीछे के बालों की पोनीटेल बनाकर उसमें डोनट लगाकर और रबड़ लगाकर बाकी बचे हुए बालों को नीचे कॉम से अच्छी तरह सुलझाकर कॉम्बिंग करके उसके दो पार्टीशन करके नॉर्मल चोटी की तरह उसे गूँथ कर और एक तरह से रिंग की तरह खींचते हुए इसे नीचे से कंप्लीट करेंगे। देखिए, जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं। और उसे इस डोनट के ऊपर सेट कर देंगे, जिससे एक डिज़ाइनिंग लुक आ जाएगा। दूसरी तरफ़ की भी ऐसे ही चोटी बनाकर उसे डोनट के ऊपर सेट करेंगे और जूड़ा पिन की सहायता से इसे सेट कर देंगे। उसके बाद मांग पट्टी और मांग टीका भी बॉब पिन की सहायता से सेट कर देंगे और इसे टाइट कर देंगे ताकि ये बार बार हिले नहीं। अगर गजरा लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं या डेकोरेटेड फ्लावर आते हैं, आप वो भी लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। ये जूड़ा पिन के साथ अटैच होते हैं और बाज़ार से मार्केट से इजीली मिल जाते हैं। आप जो भी आपको अच्छा लगे वो हेयर एसेसरी आप हेयर स्टाइल में यूज़ कर सकते हैं।
इस तरह से ये Bridal Hair Style कंप्लीट हो जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएँ। Thank you so much.